use of examples की बात करते हैं यह examples बहुत important है याद रखिएगा आप अपनी जो भी बात कहते हैं अगर आप example दे देते हैं तो इसका मत्तब यह है कि आप अपनी बातों को बहुत ही जादा substantive way में कहते हैं substantive way में मतब आप उदाहरन दे करके example दे करके लोगों को समझा सकते हैं याद रखिएगा example दे करके अपनी बातों को कहना समझाना और communicate करना बहुत ही easy है आसान है इस बात को धियान रखिएगा जैसे मैं अगर कहूँ कि global warming है और अगर आप उदाहरन दे दिये कि ये इस साल जो है बहुत ज़्यादा average temperature था terrorism की बात कर रहे हैं आप terrorism की जो घटना ही हुए है उनका अगर आप उदाहरन दे करके example दे कि जब अपनी बात कर रहे हैं जिंडर biasness को बात कर रहे हैं और जिंडर biasness को लेकर कि अगर आप ने example दे दिया इसका मतलब ये है कि आप अपनी बातों को बहुती पुखता-तरीके से कर रहे हैं बहुत ही substantive way में कहने की कोशिस कर रहे हैं मतलब आप कर रहे हैं कि हम जो बात कर रहे हैं वो evidence के अधार पर कर रहे हैं example के अधार पर कर रहे हैं इसका मतलब आपके बातों में dumb है